नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। Delhi में 70 दिन से ज्यादा हो चुके हैं और किसानों का आंदोलन लगातार चल रहा है, लेकिन किसानों के आंदोलन के लिहाज से 6 फरवरी का दिन काफी अहम था। वो इसलिए क्योंकि किसानों ने, कई किसान संगठनों ने और Rakesh Tikait ने ऐलान किया था कि वो 6 फरवरी को chakka jaam करेंगे। हालांकि chakka jaam की तस्वीरें कई देश भर से देखने को मिली, कहीं पर ये chakka jaam बहुत शांतिपूर्ण तरीके से किया गया, कहीं पर हिंसा की भी तस्वीरें सामने आई, लेकिन वो हल्की फुल्की हिंसा हुई थी। Delhi में भी आईटीओ से प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने हिरासत में लिया था। हालांकि महाराष्ट्र में तो ये chakka jaam 12 बजे से पहले ही शुरू हो गया था, क्योंकि Rakesh Tikait ने कहा था कि 12 से 3 बजे तक के बीच में हम देश भर में chakka jaam करेंगे। लेकिन Rakesh Tikait ने यह भी कहा था कि Delhi, यूपी और Uttarakhand में chakka jaam नहीं होगा, लेकिन उसके बाद कई हाईवे भी बंद हुए और ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि chakka jaam जो है वो नाकाम ही साबित हुआ, क्योंकि कुछ जिस तरह से पुलिस की तैयारी थी, जिस जो हिंसा 26 जनवरी को हुई उसको लेकर पुलिस काफी मुस्तैद थी, काफी भारी संख्या में पुलिस बलों को तैनात किया गया था। 50,000 पुलिसकर्मी Delhi में तैनात थे, कई मेट्रो स्टेशन भी बंद थे, लेकिन उसके बाद उस तरह की तस्वीरें देखने को नहीं मिली। शांतिपूर्ण तरीके से chakka jaam हुआ। प्रद्युमन, आपकी क्या राय है इस पे?
बिल्कुल, chakka jaam हुआ नाकाम, जिस तरीके से आपने बताया, ऐसे में chakka jaam जो किया गया था उसके लिए सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि तीन घंटे के चक्के जाम से तीन कृषि कानून वापस हो पाएंगे क्या? क्योंकि chakka jaam तो इसके लिए ही किया जा रहा था कि कृषि कानून को वापस किया जाए, सरकार पर जोर डाला जाए, अलग-अलग जगह जिलाधिकारियों को ज्ञापन दिए जाए, लेकिन फिर भी सवाल यही रहेगा, तीन घंटे के कृषि कानून से, माफ कीजिएगा, तीन घंटे के चक्के जाम से तीन कृषि कानून वापस होंगे क्या? क्योंकि जिस तरीके का chakka jaam यहाँ पर किया गया है, Uttar Pradesh की बात करें, Uttarakhand और Delhi में तो chakka jaam नहीं हुआ, लेकिन बाहरी क्षेत्रों की बात करते हैं तो वहां पर chakka jaam किया गया है, प्रदर्शन किया गया है। लेकिन इसमें एक सवाल यह भी है कि क्या जिलाधिकारी को ज्ञापन देने से कुछ हो पाएगा या सिर्फ यूं ही चक्के जाम करने से, आंदोलन करने से इसका कोई हल निकलेगा? क्योंकि जिस तरीके की तस्वीरें यहाँ पर सामने आती है, ऐसे में सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि अलग-अलग जगहों पर chakka jaam करेंगे तो लोगों को काफ़ी परेशानी होती है, चाहे वो एम्बुलेंस हो, चाहे आम जनता हो, कहीं ना कहीं मुसीबत का सामना तो करना ही पड़ता है। फिर इस बात को दोहराऊंगा, तीन घंटे के चक्के जाम से तीन कृषि कानून वापस होंगे क्या? सबसे बड़ा सवाल यही है और इसी के चलते यहाँ पर लगातार जंग लड़ी जा रही है, अपने हक की जंग लड़ी जा रही है, लेकिन फिर भी सरकार के कान में जू नहीं रह रही है। सरकार जो अपनी बात पहले कह चुकी है वो लगातार कह रही है, किसान जो अपनी जिद पर अड़े हुए हैं उस पर अड़े हुए हैं, लेकिन जो समझौता होता है, जो बातचीत का एक दौर होता है, वो यहाँ पर एक बार फिर से देखने को नहीं मिल रहा है। तो आखिरकार इसका जो हल है वो निकलेगा कैसे, इसका फाइनल रिजल्ट जो है वो कैसे निकलेगा, ये सबसे महत्वपूर्ण बात हो जाती है।
जिस तरीके की तस्वीरें जो हैं 26 जनवरी को देखी गई थी वो 6 फरवरी को तो बिल्कुल नहीं देखी गई। फर्क रहा क्योंकि जब 26 जनवरी में जो स्थिति बनाई गई थी प्रदर्शनकारियों के द्वारा, ऐसे में किसान नेता ये चीज़ बहुत अच्छे से और बहुत भली भांति समझ चुके थे कि अगर ऐसी स्थिति दोबारा 6 फरवरी को बनती है तो कहीं ना कहीं जो किसान आंदोलन की कमर है वो टूटेगी, फर्क आ जाएगा। क्योंकि Rakesh Tikait अगर नहीं रोते 26 जनवरी के बाद तो किसान आंदोलन आधी कमर उसकी टूट चुकी थी और आधे ही किसान वहां पर सिर्फ बचे हुए थे। उसके बाद Rakesh Tikait रोते हैं तो ऐसे में किसान लगातार फिर वापस आते हैं, उनको अपना समर्थन देते हैं। विपक्षी पार्टी की बात करते हैं तो विपक्ष लगातार अपना समर्थन दे रहा है, चाहे Delhi सरकार की बात करते हैं या अरविंद केजरीवाल की बात करें, कांग्रेस की बात करते हैं, बीएसपी, सपा, सभी पार्टी अपना समर्थन दे रही है, वोट बैंक जुटाने का प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है। लेकिन जो तस्वीरें आज सामने आती हैं, ऐसे में Uttar Pradesh छोड़ दिया, Delhi छोड़ दिया गया, Uttarakhand छोड़ दिया गया, लेकिन मुंबई से ये सुबह खबर सामने आती है जहां पर 12 से 3 का टाइम पहले से निर्धारित किया गया था कि इसी टाइम में chakka jaam किया जाएगा, लेकिन 12 बजे से पहले ही आंदोलन वहां पर शुरू कर दिया, chakka jaam वहां पर शुरू कर दिया। वहां की जनता को बेहद परेशानी का सामना करना पड़ा क्योंकि सभी दफ्तर जाते हैं, ऐसे में जब चक्के जाम हो जाते हैं, रास्ते जाम हो जाते हैं तो लंबा जाम लग जाता है। सुरक्षा बल की अतिरिक्त फोर्स वहां पर तैनात कर दी गई थी। गाजीपुर बॉर्डर पर अगर हम आ जाते हैं तो गाजीपुर बॉर्डर से टीकरी बॉर्डर के बीच पचास हजार से ज्यादा सुरक्षाकर्मी वहां पर मुस्तैद कर दिए गए थे, लेकिन सुरक्षा कर्मियों ने अपनी जो भूमिका थी वो बेखबर, जो बखूबी पूरी तरीके से निभाई, लेकिन स्थिति नियंत्रण में उन्होंने की। लेकिन चक्के जाम से या इस तरीके के प्रदर्शन करने से कोई हल निकलेगा, ये बात सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है। अगर Rakesh Tikait की बात करते हैं तो Rakesh Tikait ये कह रहे हैं कि 2 अक्टूबर तक ये आंदोलन लगातार जारी रहेगा। 2 अक्टूबर यानी कि गांधी जयंती, गांधी जयंती तक ये आंदोलन लगातार जारी रहेगा। इसी तरीके की स्थिति नियंत्रण बनाई जाएगी, chakka jaam किया जाएगा, आंदोलन किया जाएगा, सरकार को झुकाया जाएगा, सरकार से अपनी बात मनवाई जाएगी। लेकिन प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री यही कहते हैं कि एक फोन कॉल की दूरी पे हूं, वो फोन कॉल अभी तक नहीं हो पाया है, chakka jaam भी हो गया। अब आने वाले समय में क्या रहना है, क्या भविष्य होगा, ये सबसे महत्वपूर्ण बात हो जाती है। इसका जवाब ना सरकार के पास है ना किसान नेताओं के पास है। किसान नेता सिर्फ ये कह रहे हैं कि जब तक ये बिल वापस नहीं होगा हम वापसी यहां से नहीं करेंगे। Uttar Pradesh की अगर सीमाओं की बात करते हैं तो वहां पर जरूर परेशानी कम देखने को मिली, लेकिन अगर देश के अलग-अलग हिस्सों की बात करते हैं तो वहां पर जो तस्वीरें सामने आती हैं वो बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि कई जगह ये तस्वीरें सामने आती हैं कि chakka jaam किया गया, एम्बुलेंस फंसी रही और मरीज की मौत हो जाती है। फिलहाल जिस तरीके की तस्वीरें हैं ऐसे में सोचने पर बड़ा ही मजबूर कर देती हैं कि आखिरकार स्थिति कैसे नियंत्रण में की जानी चाहिए, क्योंकि जो स्थिति लगातार यहाँ पर बनी हुई है वो काफी जो है वो भयावह होती जा रही है। आने वाले समय में अगर ये स्थिति और भयावह होती है तो ऐसे ही नियंत्रण में करना स्थिति को बहुत गंभीर रूप आगे ले लेगा।
जी बिल्कुल प्रद्युमन, जिस तरह से आपने कहा कि तीन घंटे में क्या तीन कृषि कानून सरकार वापस लेगी, ये ही बड़ा सवाल है कि तीन घंटे का chakka jaam करने से क्या सरकार ये बिल जो है वो वापस ले लेगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक किसान एकता की बात भी हम यहाँ पे करते हैं।
हम्म।
जिस तरह से देखा जाए छब्बीस जनवरी को किसान नेताओं ने, किसान संगठनों ने कहा था कि हम शांतिपूर्ण तरीके से ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, लेकिन उसके बाद हिंसा की तस्वीरें देखने के देखने के लिए मिली थी।
हम्म। हम्म।
हालांकि 6 फरवरी की बात करें तो 6 फरवरी को chakka jaam करने का ऐलान किया गया था, लेकिन उसके बाद Delhi पुलिस, Delhi सरकार, हर राज्य की सरकार जो है पूरे अलर्ट मोड पे थी, पूरी तैयारियां कर ली गई थी, लेकिन उसकी कुछ उल्टी ही तस्वीर सामने आई। तो कहीं ना कहीं ये कहना भी गलत नहीं होगा कि किसानों में जो है वो एकता ही नहीं है, क्योंकि 26 जनवरी को कुछ अलग वादा किया था और किया कुछ, और 6 फरवरी को जो वादा किया था उससे उल्टी तस्वीरें देखने को मिली।
हम्म। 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 बिल्कुल, जब आप किसी भी आंदोलन को लीड कर रहे होते हैं तो उसमें मिसगाइड होने की जो एक चीज़ होती है वो बेहद कम गुंजाइश रखनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर मिसगाइडेंस जो होती है वो लगातार जारी है। किसान नेता कुछ कहते हैं, किसान कुछ करते हैं। किसान अपने लीडर की बात ही नहीं सुन रहे हैं। किसान नेता ये कहते हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से ज्ञापन दिया जाएगा, बातचीत की जाएगी, लेकिन जब स्थिति और वो दिन पास आ जाता है तो वहाँ पर किसान अलग ही अपना रूप दिखा देते हैं। किसान आंदोलन लगातार जारी है, इकहत्तर दिन से ज़्यादा का समय हो चुका है। 6 फरवरी की बात चक्के जाम करने की रही थी, 6 फरवरी की बात करते हैं, पंजाब हरियाणा में सबसे ज़्यादा असर चक्के जाम का देखने को मिला, क्योंकि पंजाब और हरियाणा में सबसे ज़्यादा किसान पाए जाते हैं। ऐसे में सबसे ज़्यादा किसान Delhi में आए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा किसान जो वहाँ पर पहुँच रहे हैं वो पंजाब और हरियाणा से पहुँच रहे हैं। तो ये स्वाभाविक हो जाती है ये बात तो कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा असर देखने को मिलेगा। पंजाब टोल पर भी सबसे ज़्यादा असर देखने को मिला है। वहाँ पर टोल रोक दिया गया, टोल से आवाजाही रोक दी, गाड़ियों का जो आवाजाही वहाँ पर आवागमन चल रहा था उसको रोक दिया गया। तो ऐसे में परेशानी तो आम जन को हो ही रही है ना। ये सरकार और किसान की लड़ाई है, तो इसमें आम जन की परेशानी में क्यों डाला जाए, आम जन को क्यों परेशान किया जाए, उनकी आवाजाही क्यों रोकी जाए, अगर एम्बुलेंस जा रही है तो वो क्यों रोकी जाए। भले ही एम्बुलेंस को रास्ता दिया जाता है, लेकिन एक एक पल बड़ा ही कीमती होता है जब कोई शख्स एम्बुलेंस में जा रहा होता है, अस्पताल उसको पहुंचना होता है। ऐसे में समय लगता है, जब chakka jaam होता है तो वहां पे लोगों को समझाना पड़ता है, एम्बुलेंस को समय देने में समय लग जाता है। अब वो समय बड़ा ही महत्वपूर्ण हो जाता है और अगर वो समय नहीं मिल पाता तो आदमी की समय रहते मौत हो जाती है, इसलिए वो समय बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन किसान इस बात को नहीं समझ रहे हैं। सरकार की अगर बात करते हैं, सरकार पूरी प्रयास कर रही है, नरेंद्र सिंह तोमर भी ये बात कह रहे हैं कि बातचीत से हल निकलेगा, लेकिन वो हल कब निकलेगा ये कोई नहीं बताता, ये ना किसान बताते हैं ना ये सरकार बताती है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अब आम जन की भी इसमें एंट्री हो गई है। आम जन बार बार ये कह रहे हैं कि भाई chakka jaam खोलो, आंदोलन यहाँ से खत्म करो, क्योंकि आवाज आवाजाही जो है वो पूरी तरीके से ठप हो गई है, वहां से निकलना एकदम बंद हो चुका है। तो आखिरकार सरकार ये चीज क्यों नहीं देख रही है? सरकार कब तक इस बात पर अडिग रहेगी कि जो हमने कह दिया, जो हमने कानून ला दिया, वो हम वापस नहीं लेंगे? किसान लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि किसान जो काला कानून है, जैसा किसान कहते हैं, वो वापस होना चाहिए, वो नहीं हो रहा है। तो इसका भविष्य किस तरीके से आप देखती हैं?
जी जी बिल्कुल, जिस तरह से प्रद्युमन आपने भविष्य की बात की, Rakesh Tikait ने अभी हाल ही में कहा है कि वो 2 अक्टूबर तक ये किसान आंदोलन जो है वो चलाएंगे।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये दिख रहा है, ये लग रहा है कि Rakesh Tikait को पूरा भरोसा है कि सरकार ये तीनों बिलों को वापस तो नहीं लेगी, तभी कि Rakesh Tikait ने इतनी बड़ी बात बोल दी कि वो 2 अक्टूबर तक इस आंदोलन को चलाएंगे।
हम्म, बिल्कुल।
और कहीं ना कहीं Rakesh Tikait ने यह भी कहा है कि वो जो Delhi में 6 फरवरी के मद्देनजर जो कीलें लगाई गई थी, बैरिगेटिंग लगाई गई थी, उन्होंने कहा है कि वो एक एक बैरिगेटिंग और एक एक कील जो है वो उखाड़ कर जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है, सबसे अहम बात यही है कि Rakesh Tikait को क्या भरोसा हो गया है, क्या उन्हें यकीन हो गया है कि वो सरकार जो है ये तीनों बिल वापस नहीं लेगी और 2 अक्टूबर तक उन्हें ये जो है किसान आंदोलन जो है वो चलाना पड़ेगा?
बिल्कुल। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि जब 2 अक्टूबर तक का जिक्र किया जाता है तो ऐसे में काफ़ी लंबा समय है, लेकिन फिर भी कोशिश ये रहेगी कि ऐसा ना हो, 2 अक्टूबर तक ये आंदोलन ना खिंचे, जल्द से जल्द आंदोलन की समाप्ति हो, किसान अपने घर वापस जाए, सरकार भी इस कानून को जो भी इस पर निर्णय ले रहा है वो जल्दी से जल्दी निर्णय ले ले। लेकिन जिस तरीके की स्थिति बनती है ऐसे में सरकार बार-बार अपनी बात रखती है, किसान अपनी बात रखते हैं, लेकिन उस बात का जो फाइनल रिजल्ट होता है वो सबके सामने नहीं आ पाता है। तो कहीं ना कहीं ये बात भी जो एक मिसकम्युनिकेशन है वो किसान और सरकार के बीच में चल रही है, सरकार और किसानों के बीच में जो मिसकम्युनिकेशन गैप चल रहा है वो पूरा नहीं हो पा रहा है। तो ये मिसकम्युनिकेशन गैप दूर करना पड़ेगा, इसके लिए किसान को भी आगे आना पड़ेगा, सरकार को भी आगे आना पड़ेगा। आगे आने की तरफ कोई कुछ नहीं कहता, सिर्फ बयानबाजी की जाती है कि हम बात करेंगे, सब कुछ करेंगे, वार्ता का दौर चलता है, उसके बाद कुछ नहीं होता, अगली डेट दे दी जाती है, फिर वार्ता का दौर होता है, फिर अगली डेट मिल जाती है। तो ये डेट का जो लगातार एक सिलसिला चल रहा है ये खत्म कब होगा, ये देखने वाली बात है, क्योंकि 2 महीने से ज़्यादा का लंबा समय हो गया, किसान सड़क पर बैठे हुए हैं और ऐसे में परेशानी सबको हो रही है। पहले किसान को हो रही थी, अब आमजन को भी होने लगी है। तो सरकार को इस पर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, क्योंकि 3 घंटे का अभी chakka jaam किया गया है और ये भी कहा, कहा जा सकता है कि आने वाले समय में chakka jaam की जो समय सीमा है उसको बढ़ा दी जाए। तो ऐसे में जब 3 घंटे का है, आगे 6 घंटे का होगा तो लोगों को और समस्या होगी। तो हमारी तो यही अपील रहेगी कि सरकार इस बात को सुने, समझे और किसान भी इस बात को सुने और समझे और शांतिपूर्ण तरीके से इस जो मसला है इसका हल निकाले, क्योंकि अ, हल निकल जाएगा तो खुशी अपने लोगों को ही होनी है, हमारे देश को होनी है, हमारे देश के किसान को होनी है। अब इसमें एक जो नया पहलू है वो ये सामने आता है कि जो विदेशी ताकतें हैं, विदेश के लोग हैं, विदेश के सेलिब्रिटीज़ हैं, विदेश के पॉलिटिशियन हैं, वो लगातार अब दखलंदाजी कर रहे हैं इस मसले में। अगर बाहर से दखलंदाजी होती है तो किसान इसका समर्थन करते हैं, किसान ये बात बोलते हैं कि हमको जो समर्थन मिल रहा है वो स्वीकार है, चाहे वो कहीं से भी आए। लेकिन अगर देश की सेलिब्रिटीज़ की बात करते हैं तो वो ये कह रहे हैं कि सरकार सही है और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा अपना ये मसला है तो हम इसको खुद सुलझा लेंगे, हमारे देश की बात है, तो किसी के बाहर को यहाँ पर आने की ज़रूरत नहीं है। एक टूल किट का जिक्र यहाँ पर करूंगा, एक टूल किट यहाँ पर पाई गई थी। उस टूल किट में जब पूरा कि 26 जनवरी को क्या होना है, 6 फरवरी को क्या होगा, 6 फरवरी के बाद की जो तारीख है उसमें क्या करना है किसानों को, वो टूल किट बनाई गई थी। तो वो पुलिस के हाथ में प-, पुलिस को मिली थी, पुलिस उस पर भी जांच पड़ताल कर रही है। लेकिन यहाँ पर आंदोलन चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं एक ऐसा असामाजिक तत्व है जो इस आंदोलन को एक अलग शक्ल देना चाहता है, इसको बदनाम करना चाहता है, किसानों को बदनाम करना चाहता है, किसान के सहारे से सरकार को बदनाम करना चाहता है। लेकिन जब ये बात सरकार करती है तो सरकार ये कहती है कि विपक्ष लगातार आंदोलनकारियों को भड़का रहा है, किसानों को भड़काने का काम कर रहा है। लेकिन इसमें एक सवाल यह भी उठ जाता है कि सरकार लगातार ये कह रही है कि विपक्ष भड़का रहा है, लेकिन किसान इतनी मात्रा में है, एक विपक्षी पार्टी के कहने से किसान इतना भड़क जाएंगे? किसान बार बार ये कहते हैं कि हम अन्नदाता है, रोटी हम भी खाते हैं, अकल हमारे अंदर भी है, तो हम किसी के कहने पे नहीं भड़क रहे हैं, जो हमारा हक है हम उसके लिए लड़ रहे हैं। विपक्षी पार्टी अपने समर्थन देने का जो एक, उसको ये बोल सकते हैं कि एक नाटक किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि 2022 बेहद नज़दीक है, साल भर से कम समय यहाँ पर बचा है। 2022 में इलेक्शन है, इलेक्शन के लिए वोट चाहिए होते हैं, वोट चाहिए होते हैं तो लोग चाहिए होते हैं, लोग चाहिए इसलिए वहाँ पर समर्थन दिया जा रहा है। किसानों के सहारे से वोट बैंक बट, बटोरा जा रहा है। तो किसान इस बात को अब समझ चुका है, किसान अब इस बात से वाकिफ अच्छे से हो गया है कि ये सिर्फ वोट बैंक के लिए ही किया जा रहा है जो समर्थन दिया जा रहा है। लेकिन फिर भी किसान की लड़ाई है तो किसान समर्थन को स्वीकार कर रहे हैं। तो ऐसे में लगातार कोशिश ये रहनी चाहिए सरकार की भी, किसान की भी, कि ऐसी स्थिति भयावह ना हो जाए आने वाले समय में कि जो नियंत्रण करना चाहिए स्थिति में वो बिल्कुल काबू ना रहे और लोगों को परेशानी तो हो ही रही है, लेकिन जो किसान इस बात पर अडिग हो गए हैं कि जब तक ये बिल वापस नहीं होगा हम घर वापस नहीं जाएंगे। तो किसानों को भी ये चीज़ समझनी चाहिए कि सरकार बार बार ये जिक्र कर रही है कि संशोधन हम करेंगे बिल में, जो बिल है आपको जो पसंद नहीं है आप बैठिए बातचीत कीजिए, संशोधन उसमें होगा लेकिन वापस नहीं होगा। तो वो एक जिद वाली लड़ाई यहां पर लगातार चल रही है। जब ये जिद खत्म हो जाएगी तो अपने आप कहीं ना कहीं इसका समझौता निकल जाएगा।
जी बिल्कुल प्रद्युमन, लेकिन आज किसान जो जिन्होंने किसानों ने chakka jaam का जब ऐलान किया था तो पहले ये सोशल मीडिया पर या फिर हर कोई यही बात कर रहा था कि Delhi, हरियाणा और पंजाब में ही ये किसानों का आंदोलन जो है वो चल रहा है, क्योंकि हर कोई यही जानता है कि Delhi के बॉर्डर पर किसान बैठे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं और पंजाब और हरियाणा के बॉर्डर पर बैठे हैं।
हम्म हम्म
लेकिन जब chakka jaam की देश भर से खबर आई तो कहीं ना कहीं ये तस्वीर भी देखने को मिली कि chakka jaam जो है वो देश भर में हुआ और किसानों को, पूरे देश के किसानों का संगठन को जो है वो साथ मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है।
हम्म
तो ऐसे में आपकी क्या राय है?
बिल्कुल समर्थन तो मिल रहा है, पहले Delhi तक सीमित था, अब हरियाणा, पंजाब, Uttar Pradesh, Uttarakhand तक पहुंचने की स्थिति यहां पर आ गई थी और अब देश में स्थिति आ रही है। तो ऐसे में ये आंदोलन धीमे धीमे करके बड़ा हो रहा है, बड़ा होगा तो कहीं ना कहीं सरकार पर इसका ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, ये किसानों को सोचना है। बिल्कुल प्रभाव तो पड़ता है, लेकिन ये वक्त बताएगा कि आने वाले समय में, क्योंकि दो अक्टूबर का यहाँ पर जिक्र कर दिया कि दो अक्टूबर तक ये आंदोलन लगातार जारी रहेगा, Rakesh Tikait ये बात कह रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार इसको दो अक्टूबर तक खींचा ही क्यों जाए, जल्द से जल्द इसका कोई समझौता निकल जाए, इसका कोई निर्णय निकल जाए, कोई फाइनल रिजल्ट निकल जाए, तो ये समझौ जो लड़ाई लगातार चल रही है वो खत्म हो जाएगी। लेकिन अब ये ज़रूर वक्त बताएगा कि अभी तो तीन घंटे का chakka jaam था, आने वाले समय में अभी क्या कुछ नई रूपरेखा आने वाली है, क्या कुछ समय कहता है, क्या कुछ आगे किसान कहते हैं, ये वक्त बताएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।